तो अभी LRC Coin की प्राइस की बात करें तो ऑलमोस्ट 45 सेंट इसकी प्राइस चल रही है। 20% का हमें पंप देखने को मिला है 24 आवर में। इसकी प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करेंगे, हालांकि प्राइस जो है उसमें रिट्रेसमेंट देखने को मिला था, उसके बाद प्राइस रिकवर हुई है, लेकिन अगर आपने उस डिप में बाय किया है तो आपको 20% का प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। तो उसके प्राइस मूवमेंट के बारे में बात करें, कहाँ पर इसमें एक रेजिस्टेंस आपको फेस करने को मिलेगा, वो कहाँ पर इसमें आपको एग्जिट होना है या आपके लिए एंट्री पॉइंट्स क्या हो सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का Ethereum as a sign up bonus और आप अपने दोस्तों को रेफर करके भी एथेरियम अर्न कर सकते हैं। तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बेस्ट ऐप है, यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से आप डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये बोनस देखने को मिलेगा। उसकी प्राइस में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। फोर आवर के चार्ट में लगातार तीन स्ट्रॉन्ग कैंडल्स बनी हैं और यहाँ पर थोड़ा सा हमें रिट्रेसमेंट देखने को मिला है, लेकिन अभी कैंडल क्लोजिंग नहीं हुई है। अब इसमें कहाँ पर एक रेजिस्टेंस को फेस करने को मिलेगा, तो वन डे के चार्ट पे हम जाते हैं और लगातार इसमें पिछले दो बार दो तीन बार हमने देखा है, ये वाली जो रेंज है 49 सेंट से लेकर 50 सेंट वाली, ऑलमोस्ट 48 से लेकर 50 सेंट वाली, यहाँ पर इसको एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहा है, एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और ये एक भारी भरकम बाइंग के साथ ये ब्रेक होगा, अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ ये ब्रेक होगा। जिस टाइप का वॉल्यूम अभी इसको मिल रहा है, इस टाइप का वॉल्यूम अगर कल की डेट में भी मिलता है या फिर आज की डेट में ऑलमोस्ट 50 सेंट से ऊपर इसकी क्लोजिंग होती है तो हम नेक्स्ट रैली इसकी देख सकते हैं। अगर 50 सेंट से नीचे इसकी क्लोजिंग होती है आज की डेट में, अगर वहाँ तक प्राइस जाती नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन अगर वहाँ से इसको रिजेक्शन मिलता है तो फिर प्राइस में वापस थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिलेगा। और अगर प्राइस 45, 46 वाली रेंज पर ही बनी रहती है और कल की डेट में या फिर नेक्स्ट डे एक दो दिन में अगर वापस एक मूवमेंट लेती है अच्छे खासा वॉल्यूम के साथ, अगर इसमें ब्रेकआउट होता है और 50 सेंट से ऊपर क्लोजिंग होती है वनडे की, तो नेक्स्ट रैली जो इसकी रहेगी वो ऑलमोस्ट हम देख सकते हैं कि 60 सेंट इसकी नेक्स्ट रैली हम देख सकते हैं 60 सेंट के लगभग। यहाँ पर एक थोड़ा सा इसको एक नॉर्मल रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा और जो इसका ऑल टाइम हाई है वो यहाँ पर 91 सेंट है। इसके अलावा जो नेक्स्ट इसको रेजिस्टेंस है ये नॉर्मल रेजिस्टेंस 60 सेंट के लगभग देखने को मिलेगा और एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जो है वो 70 से 75 सेंट के यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को फेस करने को मिलेगा। ये वाली रेंज ब्रेक करना बहुत ज़रूरी। तो फर्स्ट हमारा जो टारगेट है वो है 50 सेंट वाला जो एरिया है, 48 से 58 सेंट वाला एरिया, ये ब्रेक होना ज़रूरी है। फिर नेक्स्ट टारगेट जो रहेगा हमारा 60 सेंट पर नॉर्मल इसको रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, फिर 70 और फिर ऑल टाइम हाई, तो वहाँ पर पहुँचने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये वाला एरिया हमें देखना है। फोर आवर की कैंडल जो है वो अगर नेक्स्ट कैंडल में ब्रेकआउट होता है थोड़ा और और 48 तक पहुंचती है नेक्स्ट कैंडल, क्योंकि ये वाली कैंडल ऑलमोस्ट 46 सेंट पर ही क्लोजिंग होगी, 46 से 47 के समथिंग। तो 48 की रेंज तक भी अगर पहुंचता है, वहाँ से अगर ऊपर जाता है और अगर फिर इसको एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा, वहाँ से अगर इसको रिजेक्शन मिलता है तो फिर थोड़ा नीचे की तरफ ब्रेकआउट रहेगा, क्योंकि इसने पिछले दो बार ट्राई किया है और उससे पहले भी इसने ट्राई किया था, यहाँ पर दो बार ट्राई किया, उससे पहले यहाँ पर दो, दो तीन बार ट्राई किया था और ये वाला एरिया जो है वो ब्रेक नहीं हो पाया था। बहुत ज़्यादा इसको रेजिस्टेंस यहाँ पर देखने को मिल रहा है, रिजेक्शन देखने को मिल रहा है। सपोर्ट की बात करें तो 36 सेंट जो है वो इसको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला हुआ है, अच्छा खासा सपोर्ट है। 35 से लेकर 36 वा-, सेंट वाला जो एरिया है, इस एरिया में ये बना रहेगा, इससे नीचे इसको प्राइस जो आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो ये जो एरियाज मैंने आपको बताए हैं इन पर नज़रें बनाए रखनी है। अगर इस रेंज से 48 से इसको 49 50 सेंट से रिजेक्शन मिलता है तो वापस प्राइस का जो मूवमेंट है इस एरिया पर आ सकता है ऑलमोस्ट 40 सेंट 41 सेंट। तो 40 सेंट पर अगर आता है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। ऑलमोस्ट 43 42 सेंट तक भी आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। 40 तो 40 से लेकर 42 वाला जो एरिया है इस पर आप नज़रें बनाए रखिए, 43 तक चल जाएगा। इस एरिया में आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। अगर इस एरिया में आप एंट्री लेते हैं तो फिर नेक्स्ट आपका जो 50 सेंट वाला एरिया ब्रेक होता है उसके बाद 60 सेंट वाला आपको अच्छा खासा प्रॉफिट, 50 सेंट पर आपको ऑलमोस्ट 15% से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिलेगा और सिक्सटी, सिक्सटी सेंट पर आपने आपको ऑलमोस्ट 40% का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो ये आपके लिए एंट्री पॉइंट्स हैं, 40 से लेकर 42, थोड़ा हाफ अमाउंट आप 42 पे बाई कर लीजिए, उससे नीचे अगर आपको देखने को मिलता है फिर 40 पे बाई कर लीजिए। इसके अलावा यहाँ पर हम लेवरेज के हिसाब से नहीं बता रहे हैं कि आपको लेवरेज लेना है उसके हिसाब से कि आप स्पॉट में एंट्री ले ले, फ्यूचर में एंट्री ले ले, ये एंट्री आपको नहीं लेनी है इस हिसाब से। ये सिर्फ मैं शॉर्ट टर्म के हिसाब से, लॉन्ग टर्म के हिसाब से एज अ ट्रेडर अगर आप प्रॉफिट बुक करते हैं बिना लेवरेज की बात कर रहा हूँ मैं, तो उसमें एंट्री आप ले सकते हैं। एग्जिट पॉइंट मैं आपको बता दिया प्रॉफिट बुक करना आपको कहाँ पर है। अगर 48 की प्राइस ब्रेक होती है तो फिर 50 से ऊपर का आप वेट कर सकते हैं, या 40 इस ये प्राइस अगर ब्रेक नहीं होती है वहाँ से अगर रिजेक्शन मिलता है तो फिर 47 पर आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ये एरियाज आप नज़र बनाए रखिए। अभी भी ऑलमोस्ट 20% का प्रॉफिट आपका अगर हो रहा है तो देखिए 46 अगर नीचे आपको दिखे तो आप फिर देख सकते हैं आपके हिसाब से। बाकी मेरा मानना है कि 4 आवर का जो चार्ट है इस पर आप नज़रें बनाए रखिए।
अगर ये 48 की रेंज तक जाता है, उसके ऊपर नहीं जाता है, अगर यहाँ आ जाता है तो फिर रिजेक्शन देखने को अगर मिलता है तो, नहीं मिलता अगर रिजेक्शन देखने को और अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ ब्रेक होता है तो फिर आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलेगा इसमें फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट, क्योंकि पहले भी इस टाइप का हमें फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट का प्रॉफिट देखने को इसमें मिला है। तो ये एरियाज आपके लिए, इन पर आप नज़रें बनाए रखिए। बाकी क्रिप्टो में बाय और सेल खुद की रिसर्च पर करिए, यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं, ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस पर वीडियो है, तो आपकी आपको चीज़ें समझने में आसानी हो। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ठोक दें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस टाइप के वीडियो आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। Thank you.